ashwagandha एक ऐसी औषधि है जो प्राचीन काल से आयुर्वेद में उपयोग की जा रही है और बहुत कारगर है। हजारों साल से इसका इस्तेमाल कई गंभीर बीमारियों के लिए किया जा रहा है। आयुर्वेद विशेषज्ञों की माने तो अश्वगंधा का इस्तेमाल कई शारीरिक समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। अश्वगंधा में ऐसे कई सारे गुण छुपे हुए हैं जो कई बीमारियों का इलाज है। अश्वगंधा का सेवन करने से क्या-क्या लाभ मिलते हैं, जान लीजिए। अश्वगंधा तनाव घटाने में एक महत्वपूर्ण औषधि मानी जाती है। आजकल ज़्यादातर लोग तनाव जैसी समस्या से जूझ रहे हैं। अगर किसी को इस तरह की कोई समस्या होती है तो अश्वगंधा का सेवन उनके लिए लाभकारी हो सकता है। नींद की समस्या को दूर करने में भी अश्वगंधा कारगर है। यदि रात में आप भी सोते समय बिस्तर पर करवट बदलते रहते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपको अच्छी नींद नहीं आ रही है और अश्वगंधा अच्छी नींद लाने में आपकी मदद कर सकती है और इसका सेवन आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। एक रिपोर्ट के अनुसार अश्वगंधा की पत्तियों में ट्राइएथिलीन ग्लाइकोल नाम का एक तत्व मौजूद होता है जो सुकून भरी नींद लेने में सहायक है। अश्वगंधा का उपयोग कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी किया जाता है क्योंकि इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं। डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए भी अश्वगंधा बहुत लाभकारी है। आजकल के खान-पान की वजह से डायबिटीज़ होना एक आम समस्या हो गई है, लेकिन इसका इलाज सिर्फ जड़ी बूटी से ही संभव हो सकता है और अश्वगंधा इसके लिए कारगर उपाय है। कई रोगों से बचने के लिए अश्वगंधा का उपयोग किया जा सकता है क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट लीवर में होने वाली सूजन की समस्या को दूर करते हैं। रात को सोने से पहले दूध के साथ इसका सेवन किया जाता है तो ये लीवर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और हानिकारक टॉक्सिन से लीवर को होने वाले नुकसान से बचाता है। कैंसर एक ऐसा रोग जो इंसान का जीवन खत्म कर देता है, लेकिन अश्वगंधा की सहायता से इस घातक बीमारी से बचा जा सकता है क्योंकि इसमें एंटी ट्यूमर गुण मौजूद होते हैं जो कैंसर का एक वैकल्पिक उपचार है। तो देखा आपने, एक छोटी सी जड़ी बूटी आपके लिए कितनी चीज़ों में फ़ायदेमंद हो सकती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.